नमस्कार, Vinay Classes की ऑनलाइन क्लास में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन। प्रश्नावली 5.2 प्रश्न संख्या 3। प्रश्न है, किसी samantar shreni का छठा पद तथा 17वां पद, कौन कौन से पद? T6 और T17, ये पद, एक तो छठा पद और एक 17वां पद, क्रमशः 19 और 41 है, यानी इनके मान दिए हुए। छठे पद का मान तो कितना है 19 और 17वें पद का मान कितना दिया हुआ है 41। और आपको कौन सा पद ज्ञात करना है? T40वां पद आपको ज्ञात करना है। पहले इनको समझ लेते हैं कि हमने ये क्या लिखा है, है ना, फिर प्रश्न को समझेंगे। हम जानते हैं कि samantar shreni होती है, जैसे मैंने कोई भी एक samantar shreni ले ली, 2 4 6 8, ऐसे एक samantar shreni हो गई, मान लो ये हो गई 12 तक, ठीक है। तो ये जो पहला पद है वो T1 हो जाएगा, ये T2 हो जाएगा, ये T3, ये T4, ऐसे ये किस पर आएगा? T6 पर आएगा, यानी छठा पद क्या आएगा? 12 आएगा। तो इस प्रकार से आपको ये दिए हुए T6 कितना दिया हुआ 19 है। जब T17 पद पर आप पहुंचते हैं तो कितना मान आता है? 41 मान आता है। तो आपको T40 का मान ज्ञात करना है। सिंपल है प्रश्न। अब एक बात और समझा रहा हूँ मैं आपको, Tn का फॉर्मूला क्या है? A plus n minus 1 into D, ये है Tn का फॉर्मूला, ठीक है। यानी यहाँ पर अगर n है तो उसमें से एक कम संख्या यहाँ पर है। जैसे अगर मैं T5 ले रहा हूँ तो उत्तर क्या आएगा? A plus 4d। अगर मैं T10 ले रहा हूँ तो उत्तर क्या आएगा? A plus 9d, है ना। यानी एक कम, यहाँ 10 है तो यहाँ एक कम आएगा, 9 आएगा। बात समझ में आ गई आपकी। अब प्रश्न को सॉल्व करते हैं अपन। प्रश्न यहाँ पर हमें दिया हुआ ये है, बॉक्स के अंदर जो है। अब सॉल्व करते हैं। देखो हमें दिया हुआ क्या है, दिया हुआ है कि T6, और T6 क्या होता है? T6 का मतलब होता है A plus 5d। सीधा करो उत्तर, सीधा निकालना, कोई फॉर्मूला वॉर्मूला यूज़ नहीं करना अपने को। तो T6 क्या होगा? A plus 5d, और इसकी वैल्यू T6 की वैल्यू हमें दी हुई है, कितनी दी हुई है? 19। T6 की वैल्यू कितनी दी हुई है? 19 दी हुई है। तो ये हो जाएगा समीकरण नंबर 1। अब और क्या दिया हुआ है? T17, 17वां पद भी हमें दिया हुआ है, ठीक है, कितना दिया? 41। तो T17 पद को हम क्या लिख सकते हैं? A plus 16d, यानी जब 17 है तो D कितने होंगे? 16, बराबर कितना दिया हुआ हमें? 41 दिया हुआ है। ये हो जाएगा समीकरण नंबर 2। और हमें चाहिए क्या? हमें चाहिए T40, और T40 क्या होगा? T40 बराबर होगा A plus 39d। अगर A और D का मान हमारे पास में आ जाए तो हम 40 का T40 का मान भी क्या कर सकते हैं? ज्ञात कर सकते हैं। समझ रहे हैं ना बात आप? तो इन दोनों समीकरण से हम A और D का मान ज्ञात करेंगे। 9th कक्षा में हमने पढ़ा है कि जब दो चर हो तो उसमें से एक चर का विलोप करके दूसरे चर का हम मान ज्ञात कर सकते हैं। कैसे? समीकरण 1 और 2 को क्या करेंगे अपन?
घटाएंगे, समीकरण 1 और 2 को घटाएंगे। और घटाते समय क्या करता है, जो दूसरा समीकरण है उसके चिन्ह चेंज हो जाएंगे। जैसे ये प्लस का है तो माइनस, ये भी माइनस और ये भी माइनस। तो a में से a गया, क्या हो गया 0, यानी ये पद तो 0 हो गया। फिर ये देखो प्लस के 5d और ये माइनस के 16d, एक प्लस का एक माइनस का घटेगा, लेकिन उत्तर माइनस में आएगा क्योंकि माइनस का बड़ा है। तो 16 में से 5 गए, पीछे कितने बच जाएंगे आपके पास में 11। ये हो गया 11d और कैसा माइनस का बराबर, ये प्लस के 19 और ये माइनस के 41, घटेगा लेकिन कैसा आएगा माइनस का, तो घटाएंगे तो 41 में से हमें क्या घटाना है, 19 घटाना है। घटाओ देखो 9 का परम मित्र 1, 1 और 1 2, और 3 में से 1 गया 2, यानी कितना आ गया माइनस के 22। अच्छा अब ये गुणे में है तो इस तरफ जाएगा तो भाग में आ जाएगा, तो d बराबर माइनस के 22 बटे 11 माइनस के माइनस माइनस कैंसिल, 11 एकम 11, 11 दूना 22, यानी d का मान तो हमारे पास आ गया, कितना आ गया, d मान आ गया हमारे पास में 2। अब हमें a का मान ज्ञात करना है, तो d का मान किसी भी एक समीकरण में रख दो, चाहे एक में रखो चाहे दो में रखो, उत्तर आ जाएगा। D का मान समीकरण 1 में रखने पर, तो जैसे ही हम d का मान समीकरण 1 में रखेंगे तो a क्या है, a है a plus 5d बराबर 19, और d का मान मैंने कितना निकाला 2, वो इसमें रखेंगे तो a plus 5, दोनों के बीच कोई निशान नहीं तो इंटू d कितना है 2 बराबर 19। तो a आगे का यहाँ कर रहा हूँ मैं, तो a plus कितना है 5 दूनी 10 बराबर 19। पक्षांतरण करेंगे तो a बराबर 19 प्लस का इधर जाएगा तो माइनस का 10, a बराबर 19 में से 10 गए 9। चलो a भी मिल गया हमें और d भी मिल गया। हमें क्या ज्ञात करना है, T40 का मान ज्ञात करना है। और T40 हम क्या लिख सकते हैं, T40 बराबर a plus 39d। तो T40 क्या मिलेगा, a का मान कितना है 9 प्लस ये 39, इन दोनों के बीच कोई निशान नहीं तो इंटू, और d कितना है मेरे पास, d है 2। सरल करेंगे तो पहले गुणा होगा, हमेशा ध्यान रखो जब एक समीकरण में या एक व्यंजक में आपके पास प्लस इंटू भाग हो तो पहले गुणा होता है उसके बाद जोड़ होती है। तो पहले इन दोनों का गुणा करेंगे तो 9 प्लस 9 दूनी 18, हासिल का 1, 3 दूनी 6 और 1 7। 78 में हम 9 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा 87। तो T40 का मान कितना आया 87, और यही हमें निकालना था, ये T40 का मान हो जाएगा। ठीक है, अब है प्रश्न संख्या 2, सॉरी प्रश्न संख्या 4। प्रश्न 4 क्या है? किसी samantar shreni के तीसरे और नौवें पद क्रमशः 4 और -8 है। क्या क्या दे रखा है कि किसी samantar shreni का हमें तीसरा पद दिया हुआ है T3 कितना है 4, और नौवां पद दिया हुआ है T9, नौवां पद कितना दिया हमने -8। और हमें ज्ञात क्या करना, इसका कौन सा पद शून्य होगा, यानी Tn एक पद होगा उसकी वैल्यू क्या होगी 0। अब वो कौन सा पद है, यानी n हमें ज्ञात करना है, n हमें ज्ञात करना है। चलो जो दिया हुआ है उसी से हम करेंगे। क्या दिया हुआ है देखो, सबसे पहले हमें T3 दिया हुआ है, और T3 का मतलब क्या होता है a plus 2d, और कितना दिया 4, समीकरण नंबर 1। फिर T9 हमें दिया हुआ है, T9 का मतलब क्या होता है a plus 8d, यानी 9 है तो d कितने होंगे 8, और इस पूरे की वैल्यू T9 की वैल्यू हमें कितनी दी -8, ये -8, समीकरण नंबर 2। हमें Tn ज्ञात करना है, Tn तो दिया हुआ है, Tn कितना दिया हुआ है 0। अब वो कौन सा पद 0 है वो हमें निकालना है, तो a और d के मान तो हमें निकालने पड़ेंगे, ठीक है। तो पहले a और d का मान कैसे निकालना, समीकरण में 1 में से 2 को घटाने पर ये माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस, लेकिन ये माइनस है तो ये क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, यानी चिन्ह चेंज हो जाते हैं। तो ये प्लस माइनस 0 हो गया, ये प्लस का ये माइनस का घटेगा, लेकिन क्या आएगा माइनस का उत्तर आएगा, क्योंकि माइनस का क्या है बड़ा है। तो ये हो गया माइनस के 8 में से 2 गए, माइनस के 6d बराबर, ये दोनों प्लस के है जुड़ेंगे कितना हो जाएगा 12। अब d बराबर 12/6, गुणे में है तो भाग में आएगा 6 कम 6, 6 दूनी 12, लेकिन ये कैसे है 6 माइनस के, उत्तर किस में आएगा माइनस में, तो d हमें मिला माइनस के 2। अब a का मान निकालेंगे, कैसे निकालना है, d का मान समीकरण 1 में रखने पर, समीकरण 1 कौन है ये है a plus 2d equal to 4। A का मान तो हमारे पास है नहीं, लेकिन d का मान है, और यहाँ क्या है 2 इंटू डी, d कितना निकाला माइनस का 2। हमेशा जो माइनस की संख्या गुणे में होगी वो कोष्टक में लिखी जाती है, बराबर 4। पहले कोष्टक सरल करेंगे, तो a ये प्लस है और ये minus, plus into minus minus, और 2 इंटू 2, 2 दूनी 4 हो जाएगा, बराबर 4। फिर a बराबर ये माइनस का 4 उधर जाएगा प्लस का हो जाएगा, तो 4 प्लस 4 कितना हो गया 8, यानी a हमें कितना मिल गया, a हमें मिल गया 8। अब देखो d भी मिल गया a भी मिल गया, तो हमें क्या ज्ञात करना, कौन सा पद 0 होगा। अब Tn जो होता है वो क्या होता है a plus 1 कम n minus 1 into D, और ये वैल्यू हमें दी हुई है, कितनी दी हुई है, 0। हमें ज्ञात करना है n, यानी कौन सा पद 0 होगा। ठीक है, तो a कितना है भाई, a हमने निकाल दिया 8 प्लस n minus 1, ये तो हमें ज्ञात करना है, इंटू d, और d हमें कितना मिला माइनस का 2, ये भी कोष्टक में लिखेंगे, बराबर 0। तो 8 प्लस, एक मिनट रुको, देखो ये गुणा होगा है ना, तो पहला गुणा करेंगे, प्लस माइनस 2 का गुणा n से, माइनस 2 का गुणा n से क्या आ जाएगा, माइनस 2n, minus 1 का गुणा माइनस 2 से, माइनस 1 का गुणा माइनस 2 से, तो माइनस इंटू माइनस प्लस और 2 एकम 2, क्या हो गया प्लस का 2 बराबर 0। अब ब्रैकेट हटाएंगे तो 8 प्लस इंटू माइनस माइनस के 2n plus into plus plus का 2 बराबर 0। अब ये भी प्लस का और ये भी प्लस का दोनों जुड़ जाएंगे, कितना हो जाएगा 10 माइनस 2n बराबर 0। ठीक है, अब क्या होगा, ये 10 उस तरफ जाएगा तो माइनस के 2n बराबर कितना है माइनस के 10, क्योंकि ये प्लस का है, उधर जाके ये भी माइनस हो जाएगा, और n बराबर माइनस के 10 बट्टे माइनस के 2, ये गुणे में है भाग में आएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा कैंसिल, 5 दूनी 10, यानी n मुझे क्या मिला 5, यानी जो पांचवा पद होगा उसकी वैल्यू क्या होगी 0 होगी। हमें n ज्ञात करना था, यही हमारा उत्तर है। ठीक है, यानी वो कौन सा पद है, पांचवा पद है जिस पर वैल्यू क्या हो जाती है 0 हो जाती है। चलो ठीक है, तो ये हो गया हमारा प्रश्न संख्या 4। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 5। प्रश्न है, किसी samantar shreni का तीसरा पद 16 है और सातवां पद पांचवें पद से 12 अधिक है, तो samantar shreni ज्ञात कीजिए। थोड़ी इंक डालते हैं इसमें। ठीक है, प्रश्न क्या है, किसी samantar shreni का तीसरा पद 16 है, यानी हमें T3 बराबर कितना दे रखा है, 16 दे रखा है, और सातवां पद पांचवें पद से 12 अधिक है, यानी एक समीकरण दे रहा है। क्या कह रहा है, सातवां पद ये T7 पांचवें पद से T5 से कितना अधिक है, 12 अधिक है, यानी इन दोनों का अंतर कितना है, 12 है। बात समझ में आई? सातवां पद पांचवें पद से 12 अधिक है, यानी कि इन दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है, 12 आ रहा है। तो samantar shreni ज्ञात कीजिए। तो वो samantar shreni हमें क्या करनी है, ज्ञात करनी है। और samantar shreni क्या होती है, A, A plus D, A plus 2D, इस प्रकार से A plus N minus 1 into D, ये samantar shreni होती है। देखो ये प्रश्नावली आपको तब तक समझ में नहीं आएगी जब तक आप मेरा इस प्रश्नावली के जितने भी वीडियो है वो नहीं देखेंगे, कंप्लीट एक से लगाकर चालू करके देखेंगे तभी ये वीडियो समझ में आएगी, नहीं तो वीडियो समझ में नहीं आने वाली। ठीक है, तो हमें जो दिया हुआ है इसी से हमको काम चलाना है। हमें दिया हुआ क्या है, देखो T3 दिया हुआ है। तो T3 क्या होता है, T3 होता है a plus 2d और उसकी वैल्यू दी हुई है, कितनी दी हुई है, 16 दी हुई है। तो ये हो गया समीकरण नंबर 1। और हमें क्या दिया हुआ, T7 minus T5 equal to कितना है, 12। इसको हम क्या लिख सकते हैं, T7 का मतलब क्या होता है, a plus 6d, ये हो गया T7 का मान, माइनस अब T5 का मान क्या होगा, a plus 4d, यानी ये 5 है तो d कितना होगा, 1 कम होगा, और इन दोनों की वैल्यू कितना दी, 12 दी, यानी इन दोनों का अंतर है 12। अब इसे सरल करेंगे तो a plus 6d ये माइनस है तो सारे चिन्ह चेंज हो जाएंगे, क्योंकि अब इनका इंटू करना पड़ेगा, माइनस ये plus plus into minus minus का a, फिर प्लस इंटू माइनस माइनस का 4d बराबर 12। ये भी a है, ये भी a है, तो a में से a गया, यानी a में से a गया 0, मैंने इसको हटा दिया, कटता नहीं ये हट जाता है। ठीक है, ये भी प्लस का, ये भी प्लस, ये माइनस का, तो ये प्लस है और ये माइनस है, घटेगा, लेकिन प्लस का आएगा क्योंकि प्लस का बड़ा है। तो 6 में से 4 गया 2d, plus के 2d बराबर कितना दे रखा है, 12। तो d बराबर क्या होगा, 12/2 गुणे में है भाग में आएगा 6 दूनी 12, तो d हमें कितना मिल गया, 6 मिल गया, d का मान आ गया। अब a का मान लाना है, समीकरण 1 में रख दो d का मान। तो अब आगे करेंगे, समीकरण 1 में d का मान रखने पर, अच्छा समीकरण 1 क्या है, a plus 2d बराबर 16, d निकाल दिया हमने, a निकालना है, तो a plus 2 into d कितना मिला, 6 मिला, बराबर 16, a plus 6 दूनी 12 बराबर 16, तो a बराबर 16, 12 उस तरफ जाएगा तो माइनस के 12, a बराबर 16 में से 12 गए 4, यानी a का मान भी हमें मिल गया। अब हमें samantar shreni ज्ञात करनी है। samantar shreni क्या होगी, a पहला पद क्या होगा, T1 T2 T3, ये हमें ज्ञात करना है। तो T1 हमेशा क्या होता है, a होता है, T2 a plus d, T3 a plus 2d, फिर a plus 3d, ऐसे एक samantar shreni ज्ञात करनी है अपने को। ठीक है, तो पहला पद तो क्या हो गया, 4, samantar shreni बराबर samantar shreni, पहला पद तो क्या हो गया 4, दूसरा पद क्या होगा 4 प्लस d, d कितना है 6, जोड़ो कितना हो गया 10, फिर जो वैल्यू है उसमें 6 और जोड़ दो तो 4 प्लस 2 इंटू 6 वो वैल्यू मिल जाएगा। इस प्रकार हमें samantar shreni मिल जाएगी। कितना हो गया 4, 4 और 6 10, दूसरा पद क्या हो गया 10, तीसरा पद 10 में 1 6 और जोड़ो 16, फिर 6 और जोड़ो 22, तो ये हमें samantar shreni मिल जाएगी 4 10 16 22। ठीक है, यदि मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, कमेंट करो। Thank you.